हेलो दोस्तों, स्टार प्लस के तीन पॉपुलर शोव पर अंडर स्केनर लग चुका है स्टार प्लस ने खुद उन्हें पर्सनली लेटर इशू किया है कि अगर उनके टियार पे इंक्रिस नहीं होती है तो उन्हें ओफेर कर दिया जाएगा जहांपर पहला सीरियल है पढटे श्टोर जिसमें जिसमें हमें रोहिष चंदेर लीड रोल में देखने के लिए मिलते हैं सीरियल के स्टोरी इस टेम काफी बसंद आरी है फ्रैन्स को लेकिन ठीयारपी चैनल के हिसाब से सही नहीं है अगर इनकी TRP फिर भी नहीं बढ़ती है तो इनने जनवरी से फरवरी तक ओफ़ेर कर दिया जाएगा इसके बाद दूसरा शो है बातें कुछ NKC जो कि राजन साही का शो है इसकी TRP 1.6 आई है लेकिन चैनल इससे डिमांड करता है कि इसकी TRP 2 प्लस में आए और इतने TRP लाना इस शो के लिए बहुत जादा मुश्किल है इसलिए इस शो को भी जनवरी या फरवरी तक ओफ़ेर कर दिया जाएगा वैसे इसमें शादी का ट्रेक दिखा दिया गया है तो इसकी जल्दी हैपी एंडिंग भी हो जाएगी अब जो थर्ड शो है वो बहुत ज़्यादा पॉपलर है और बहुत ज़्यादा पुराना शो है इसका नाम है ये रिष्टा क्या कहलाता है जिसमें अभी हमें फौर्थ जेनरेशन देखने के लिए मिल रही है फैंस को स्टोरी इतने जादा पसंद नहीं आ रही है कई फैंस कहता है कि इसके स्टोरी जो है गुमे किसे के प्यार में सिरियल की कौपी किगई है दोस्तों आपको क्या लगता है कॉमेंट में जरूर बताएं दोस्तो स्टार प्लस ने इस शो को भी एक लेटर इशू कर दिया है उन्होंने कहा है कि जल्द से जल्द अगर इसकी टियारपी टू प्लस में नहीं आई तो इस शो को भी ओफिर कर दिया जाएगा और ये भी जन्वरी से फर्वरी तक के माहिने में और फिर कर दिया जाएगा अगर इसके TRP नहीं बढ़ती है तो दोस्तों अगर इन तीनों में से कोई सा भी शो आपका फेवरिट है और अगर आप उसे सेफ करना चाहते हैं जादर लंबे टाइम तक देखना चाहते हैं तो उसे जादर से जादर टीवी पर देखे ता है कि उसके TRP इंकरीज हो सके थैंक यू